ताडे आज भारी गिरावट देखी जा रही है सोने में दोस्तो दिवाली आते आते सोने और चांदी की खरीददारी करने वालों के चार चांद लगने वाले है जी हाँ दोस्तो जैसा कि हमने आपको पहले भी बिताया था सोने और चान्दी के दाम में लगातार गिरावट का दोर जारी है आज भी सोने और चांदी के दाम में गिरावट देखने को मिली है और इस गिरावट के बाद में सोने और चांदी का क्या भाव रह गया है आईए जानते है दोस्तो सराफा बजार के कारोबारियों के एक्सपर्ट का कहना है कि आने वाले समय में सोने का भाव 46,000 रुपे प्रती 10 ग्राम के आसपास रह सकता है जी हाँ ये धन 13 या दिवाली के आसपास 46,000 रुपे तक जा सकता है ऐसा उनका कहना है फिलाल अपने बात करते हैं आज के सोने और चांदी के दाम की लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक चोटी से गुजारी से इस वीडियो को लाइक कर देना और नीचे दिया गया सब्सक्राइब का बटन दबा देना जैसे ही सोने और चांदी के दाम में कोई भी गिरावट आएगी तो सबसे पहले आपको इसकी जानकारी मिल पाएगी इसलिए चांदी के दाम की बात करते हैं तो चांदी के दाम में अच्छी कासी गिरावट देखने को मिली है और इस गिरावट के बात में चांदी का दाम कुछ इस प्रकार से है एक ग्राम का 55.40 रुपे और प्रती किलो ग्राम का 55.400 रुपे आज का चांदी क के दाम में 900 रुपे प्रती किलो ग्राम की गिरावट देखने को मिली है जो की काफी अच्छी बात है लगातार इसमें गिरावट आई रही है तो ऐसे मैं चांदी की करीददारी करने वालों के लिए बल्ले बल्ले है अब बात करते है सोने की दाम की सोना भी अपने all time हाई से काफी सस्ता है फिलाल अगर 18 केरेट के अनुसार आज के सोने की दाम की बात करें तो ये लगबग 37,598 रुपए पर पहुंच गया है प्रती 10 गराम के अनुसार 22 केरेट के अनुसार सोने के दाम की बात करें तो 1 गराम का 4,595 रुपए 8 गराम का 36,760 रुपए 10 गराम का 45,950 रुपए और 100 गराम का 4,69,500 रुपए 22 केरेट सोने का अच का दाम है वही प्योर यानि की 24 केरेट सोने के दाम की बात करें तो 1 गराम का 5,013 रुपए 8 गराम का 40,104 रुपए 10 गराम का 50,130 रुपए 100 गराम का 5,1300 रुपए 24 केरेट सोने का दाम है सोने के दाम में 100 गराम के अनुसार 2200 रुपे की बड़ी गिरावट देखने को मिली है